हेलो फेंट डाक्टर आर्केवेट पेट चैनल में आपका सागत है आज हम लोग इस वीडियो में डिपर्मी पार्ट एट के बारे में बात करते हैं यह जुलाई अगस्त का महीना चल रहा है इस महीने में आप जादा तब जू की प्राब्लम देखने को मिलती है पसो में जू सब्सक्राइब करते हैं तो जो सबसे पहला है मैं आप लोगों को बड़ी जानवर के बारे मताना चाहता है सब्सक्राइब करते हैं तो इसमें जो अमित राज आता है यह पंद्राइमल में आता है तीस इमल में आता है हम लोग दूसरा मतलब बात करते हैं दूसरा डेल्टा मेत्री की नाम से आता है जो मार्केट में पे वियूटाक्स की नाम से मिलता है इसमें जो content होता है इसका मतलब जो concentration होता है 12.5 mg पर ml होता है अमित राज का मतलब weight by volume होता है इसका मतलब mg पर ml concentration होता है यह आपको ध्यान डगना इसमें जो concentration होता है 10% concentration होता है 10% weight by volume के सबसे मिलता है यह market में आपको 10 मल में भी मिल जाएगा 15 में मिल जाएगा 30 मल भी मिल जाएता है तो यह मतलब हो गया तीसरा आप चौथा हम लोग बात कर लेते हैं फ्लो मेत्रीन के फ्लो मेत्रीन में आपको मतलब जो concentration होता है 1% concentration होता है और 6% weight by value के सबसे इसका concentration होता है जो आपको market में मिलता है पुरोन के नाम से आपको market में मिल जाएगा पुरोन का powder भी आता है solution भी आता है दोनों आते हैं इसका 30 मल का solution आता है पच्चास मल का solution आता है 6 ग्राम का powder आता है इसमें फ्लो मेत्रे में आपको टीकल का powder आता हो भी आपको market में मिल जाएगा अब हम लोग बात करते हैं कि इसका मतलब जैसे गाय भैंस भेड़ बखरी जो poultry फार्म में लोग मतलब यूज करते हैं उसके पारई में बात करते हैं कि इसको किस दोच के हिसाब से मतलब अपलाई करते हैं तो आप लोगों को बताना चाहता है जो इसे टीक हो गई किस वह गई माईट से इसको दो इमल पर लीटर के सब्सक्राइब करते हैं इसको पानी में डाल करके इसको अच्छे से उसके उपर वो मतलब जामर के उपर लगाते हैं पुल्टरी में जो इसका इस्प्रे करते हैं उसको मतलब एक बाल्टील पानी लेते हैं यह निकी पांच एमल पर इसको लीटर के साब से मतलब पानी लेके पूरे जो प्लेट फारंप होता है उसमें हम लोग अच्छे से स्प्रे कर सकते हैं जो गाय भास का मतलब गाय भास का जो हाउस होता है उसको 10 एमल पर लिटर की हिसाब से इसको पूरे हाउस में ही हम लोग इस्प्रे कराते हैं इस प्रकार से इसकी डोज होती है आपको ध्यान रगना जब भी आप मतलब जो रसाइट के लिए आप दवाई यूज करते हैं आपको ध्यान रगना कि आपकी आँख में ना पड़े और जब भी आप इसका इस्प्रे कराते हैं आपने जानवरों को लगाते तो आपको हाथ अच्छे से प्रापरली धुलना है इस चीज का आपका बहुत ध्यान देना है यह हो गई बड़े जामरों का अब हम लोग बात कर लेते हैं पैट्स में जैसे हमारे डाग होगे कैट होगे तो उसमें यदि मतलब किलनी बगरा लग जाती है तो उसको हम लोग कौन-कौन से म मतलब कौन-कौन से दवाईयां दे सकती है तो उसके लिए पर मेथिन कंटेंट करके आता है बहुत अच्छा सोप्तास मैक्स का सूप आता है अच्छत्य ग्राम का मार्केट मिल जाएगा यह मतलब 42 या 45 रुपय का आता है इसको आपको लगाना है आपको मतलब जो पेट्स कर सकते हैं इसका इस प्रकार से आपने मतलब इसको इस प्रकार से हम लोग कंट्रोल कर सकते हैं अगर मेरा वीडियो कर आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज लाइक शेयर कमेंट से जलू करें जिससे की मेरी नहीं नहीं वीडियो का नोटिफिकेशन आपको समय समय पर मिलता रहा है थैंक्यू